दोस्तों, मनुष्य का पापी स्वभाव उसके दंड का कारण है और एक ऐसा दंड जो कि अनंत है, परंतु मनुष्य उस पापी स्वभाव से छुटकारा प्राप्त कर सकता है। संसार के लोग अनेक रीति से इससे छुटकारा चाहते हैं, परंतु एक सरल और सहज मार्ग हमें बाइबल बताती है। क्या आप जानना चाहते हैं कैसे आप अपने पापों का दंड अपने ऊपर से उतार सकते हैं और आप परमेश्वर की आशीषों के हकदार हो सकते हैं? जानने के लिए कृपया इस बटन को दबाएं, इस लिंक को दबाएं और हमारे साथ शामिल हो जाएं। प्रिय मित्रों, आप सभी को हमारे न्यायी प्रभु यीशु मसीह के नाम में प्रेम भरा नमस्कार। आशा है आप प्रभु में सुरक्षित और आनंदित हैं। हम सत्य वचन बाइबल अध्ययन में हैं और मेरे लिए आपका स्वागत करना बड़े ही आनंद और आदर की बात है। दोस्तों, आपको स्मरण होगा कि हम इन दिनों यशायाह की पुस्तक से अध्ययन कर रहे हैं और हम परमेश्वर के न्यायालय में संसार को देख रहे हैं। अब हम पहले अध्याय के चौथे पद से आगे बढ़ेंगे। परमेश्वर संसार का न्यायी है और वह इसलिए सभी को देखता रहता है। और जब परमेश्वर संसार और हमें देखता है तो वह हमारे आचरण और व्यवहार को देखता है। दोस्तों, वचन में लिखा है कि परमेश्वर का देखना मनुष्यों सा नहीं है, वह हमारे मन और हृदय को देखता है। वह हमें परखता है और जांचता है कि हम कैसी चाल चलते हैं और हमारे मन में क्या-क्या है। दोस्तों, इसराइल के लोगों के लिए यह बहुत उत्तम था कि परमेश्वर ना केवल उन्हें जांचता है पर उनसे वादा भी करता है और उनके सामने उनके पापों की सूची प्रकट करता है कि उन्हें जता देता है कि वे कैसे पापी और उसके सन्मुख दोषी ठहरे हैं। आज मनुष्यों के लिए या कहें कि पापी मनुष्य के लिए यह एक सांत्वना है कि परमेश्वर हमें हमारी स्थिति बता रहा है कि यदि हम ना फिरें, अपनी चाल को ना बदलें, तो हम परमेश्वर के न्यायालय में दोषी पाए जाएँगे। क्या कभी किसी न्यायी के द्वारा या जज के द्वारा ऐसा किया गया है? कभी नहीं। पर परमेश्वर दंड देने के पहले हमें चिता रहा है। तो चलिए मित्रों, उस न्यायी परमेश्वर की बातों को और गहराई से जानने के लिए हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि परमेश्वर का आरोप था कि इसराइल उसे नहीं जानता, उससे बलवा करता है। पद चार में वह बताता है कि वे कैसा बलवा करते थे। तो आइए हम पढ़ें। यशायाह की पुस्तक एक अध्याय उसके चार पद में लिखा है, हाय यह जाति पाप से कैसी भरी है, यह समाज अधर्म से कैसा लदा हुआ है, इस वंश के लोग कैसे कुकर्मी हैं, ये बाल बच्चे कैसे बिगड़े हुए हैं। उन्होंने यहोवा को छोड़ दिया, उन्होंने इसराइल के पवित्र को तुच्छ जाना है, वे पराये बनकर दूर हो गए हैं। हम देखते हैं कि परमेश्वर संपूर्ण पृथ्वी का न्यायी है, वह अपनी प्रजा का भी न्याय करता है। परमेश्वर को न्यायी मानना एक विचित्र विचार प्रतीत होता है, क्योंकि संसार ने तो परमेश्वर को न्याय के आसन से उतार दिया है। संसार तो उसके अधिकार से वंचित कर चुका है। संसार में तो अब उसका राजसी सामर्थ्य रहा ही नहीं है। वह जगत का नैतिक शासक नहीं है। वह तो सीमा से बाहर एक व्यर्थ की वस्तु के समान डाल दिया गया है। आप यह न सोचें कि मैं परमेश्वर की निंदा कर रहा हूँ। जी हाँ, यह तो परमेश्वर के प्रति आज के मनुष्य का विकृत दृष्टिकोण है। उसे बस एक बूढ़ा मनुष्य माना जाता है जो दाढ़ी बढ़ाकर बादलों पर बैठा है, जिसके चारों ओर मेघ धनुष है। वह भावना से भरा एक बूढ़ा व्यक्ति है जिसके चारों ओर से प्रेम टपक रहा है, आँसू टपक रहे हैं और मुँह से शहद टपक रहा है। उसमें तो मक्खी मारने और अंगूर दबाने की शक्ति भी नहीं है। उसका स्थान तो कोने में है जहाँ वह लेस बनाए या बनियान बुने। यह परमेश्वर के प्रति संसार का दृष्टिकोण है, परंतु बाइबल में उसका वर्णन भिन्न है। वह इस जगत का न्याय करेगा और अपनी प्रजा का भी न्याय करेगा, और उसने किया भी। यह एक चेतावनी है जो राष्ट्रों को ही नहीं प्रत्येक मनुष्य को दी गई है। इसराइल, हाय यह जाति पाप से कैसी भरी है। यह वाक्यांश प्रभु यीशु के निमंत्रण पर प्रकाश डालता है जो मत्ती रचित सुसमाचार ग्यारह अध्याय उसके अट्ठाईस पद में दिया गया है। हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। इसराइल पाप से दबा हुआ था।
प्रभु यीशु का निमंत्रण पाप से दबे हुए मनुष्यों के लिए है कि उसके पास आएँ और विश्राम पाएँ। उद्धार का विश्राम। इस पद में परमेश्वर ने इसराइल की दशा व्यक्त की है। वे भटक गए थे, वे परमेश्वर से दूर हो गए थे, वे पापों के नीचे दबे हुए थे। परमेश्वर ने उन पर जो आरोप लगाया उसे अब वह विस्तार पूर्वक कहता है। इससे हमें परमेश्वर के सांसारिक प्रबंधन का बोध होता है। यह पद्धति न्यायों की पुस्तक में प्रस्तुत है और आपको इस प्रबंधन का चक्र मानवीय प्रशासन के इतिहास में देखने को मिलता है। न्यायों की पुस्तक में हमने देखा था कि इसराइल परमेश्वर की सेवा में था, जिसके परिणाम स्वरूप उसे आशीषें मिल रही थी और वह समृद्ध हो गया था। समृद्धि के कारण वे परमेश्वर से दूर हो गए और मूर्ति पूजा करने लगे। वे परमेश्वर से विद्रोह करने लगे, वरन उसे भूल गए। अब परमेश्वर ने उन्हें उनके बैरियों के अधीन कर दिया कि वे शीघ्र ही मुक्ति के लिए परमेश्वर को पुकारने लगे। जब वे परमेश्वर के पास लौट आए तो परमेश्वर ने उन्हें मुक्ति दिलाकर फिर से समृद्ध कर दिया। संपूर्ण धर्मशास्त्र में यही दृश्य देखने को मिलता है। इतिहास तीन चरण प्रकट करता है जिनके द्वारा मनुष्य का या देश का पतन होता है। धार्मिक ईश्वर त्याग, नैतिक भ्रष्टाचार और अंत में राजनीति में अव्यवस्था। अधिकांश मनुष्य राजनीति में अव्यवस्था के आने तक पतन के इन चरणों पर ध्यान नहीं देते हैं। राजनीति में उथल-पुथल होने पर वे चिल्लाने लगते हैं कि सरकार बदलो, नई नीतियाँ लाओ। सच तो यह है कि समस्या सरकार में नहीं है। यरूशलेम की समस्या राजमहल में नहीं थी, उनकी समस्या मंदिर में थी। समस्या का आरंभ ईश्वर त्याग से होता है। यशायाह की पुस्तक एक अध्याय उसके पाँच से सात पद में लिखा है, तुम बलवा करके क्यों अधिक मार खाना चाहते हो? तुम्हारा सिर घावों से भर गया और तुम्हारा हृदय दुख से भरा है। पांव से सिर तक कहीं भी कुछ आरोग्यता नहीं, केवल चोट और कोड़े की मार के चिन्ह और सड़े हुए घाव हैं, जो न दबाए गए, न बांधे गए, न तेल लगाकर नरमाए गए हैं। तुम्हारा देश उजड़ा पड़ा है, तुम्हारे नगर भस्म हो गए हैं, तुम्हारे खेतों को परदेशी लोग तुम्हारे देखते ही निगल रहे हैं। वह परदेशियों से नाश किए हुए देश के समान उजाड़ है। मेरे मित्रों, परमेश्वर इन पदों में जो कहता है वह शत प्रतिशत सही है। वहाँ नैतिक भ्रष्टाचार और राजनीतिक अव्यवस्था थी। परमेश्वर धीरज धरे हुए था। उसने अभी उन पर यह आरोप नहीं लगाया है। यशायाह एक उसके आठ और नौ पद में लिखा है, और सियोन की बेटी दाख की बारी में की झोपड़ी के समान छोड़ दी गई है। वह ककड़ी के खेत में की मचान या घिरे हुए नगर के समान अकेली खड़ी है। यदि सेनाओं का यहोवा हमारे थोड़े से लोगों को न बचा रखता तो हम सदोम के समान हो जाते और अमोरा के समान ठहरते। दूसरे शब्दों में, यदि विश्वास योग्य लोग न बचे होते तो परमेश्वर इसराइल को सदोम और अमोरा के समान नष्ट कर देता। परंतु परमेश्वर के भक्तों का एक समूह सदैव बचा रहता है। आज भी उसके भक्त हैं। संपूर्ण विश्व में विश्वासी फैले हुए हैं। यशायाह एक के दस में आगे लिखा है, हे सदोम के न्यायियों, यहोवा का वचन सुनो। हे अमोरा की प्रजा, हमारे परमेश्वर की शिक्षा पर कान लगा। अब परमेश्वर प्रकट कर रहा है कि समस्या की जड़ ईश्वर त्याग है। यशायाह एक उसके ग्यारह पद में लिखा है, यहोवा यह कहता है, तुम्हारे बहुत से मेल बलि मेरे किस काम के हैं? मैं तो मेढ़ों के होम बलियों से और पाले हुए पशुओं के चर्बी से अघा गया हूँ। परमेश्वर अपनी प्रजा पर अपना आरोप स्पष्ट करता है। उसने एक दोष पर उंगली रखी है और वह उनकी गलती को सिद्ध करेगा। परमेश्वर जिस बात पर उंगली रख दे वह सबसे उत्तम होती है, सबसे बुरी नहीं। वह उनकी सबसे बड़ी चूक को प्रकट करता है। परमेश्वर ने इसराइल को धर्मतंत्र दिया था और अपने विचार में उन्हें विधियाँ दी थी, परंतु वे उस सर्वोत्तम प्रतीक में चूक रहे थे। वे व्यवस्था के अनुसार खाना पूर्ति कर रहे थे, परंतु उनके मन परमेश्वर का विरोध करते थे। दूसरे शब्दों में उनका धर्म उनके आचरण से प्रकट नहीं था। स्पष्ट कहूँ तो आज के विश्वासियों में भी यही समस्या है। जी हाँ, हम में ईश्वर भक्ति का रूप तो है, परंतु हम उसके सामर्थ्य से इनकार करते हैं। यशायाह की पुस्तक एक अध्याय उसके बारह और तेरह पद में लिखा है, मैं बछड़ों या भेड़ के बच्चों या बकरों के लहू से प्रसन्न नहीं होता। तुम जब अपने मुँह मुझे दिखाने के लिए आते हो, तब यह कौन चाहता है कि तुम मेरे आंगनों को पाँव से रौंदो? व्यर्थ अन्न बलि फिर मत लाओ, धूप से मुझे घृणा है।
नए चाँद और विश्राम दिन का मानना और सभाओं का प्रचार करना, यह मुझे बुरा लगता है। महासभा के साथ ही साथ अनर्थ काम करना मुझसे सहा नहीं जाता। मेरे प्रियो, परमेश्वर की आज्ञा का पालन करना भी अनुचित अभ्यास हो जाता है। यदि हमारा मन उसमें ना हो और उसके द्वारा विश्वासी के आचरण पर अच्छा प्रभाव न पड़े, तब यदि आराधना में प्रभु यीशु आ जाए तो क्या वह आपकी प्रशंसा करेगा? क्या वह आपकी विश्वास योग्यता पर आपको बधाई देगा? क्या वह आपसे कहेगा कि आपकी आराधना और भेंटों को वह कितना प्रशंसनीय मानता है? मेरे विचार में तो वह ऐसा नहीं कहेगा। वह जिसका शरीर फिरोजा के समान, उसका मुख बिजली के समान, उसकी आँखें जलते हुए दीपक की सी है। दानिय्येल नबी की पुस्तक दस अध्याय उसके छह पद और नीति वचन पाँच के चार पद में देखें। उसकी आँखें आग की सी ज्वाला के समान, उसके पाँव उत्तम पीतल के समान थे जो मानो भट्टी में तपाया गया हो। उसके मुख से तेज दो धारी तलवार निकलती थी। प्रकाशित वाक्य एक अध्याय चौदह से सोलह पद में। वह हमारी प्रशंसा नहीं करेगा। वह हम में से प्रत्येक जन से कहेगा कि हमारा बाहरी रूप, हमारी सब गवाहियाँ और ऊँचे स्वर से किए गए अंगीकार आदि सबसे वह ऊब गया है। क्या वह हमसे पश्चाताप तथा नम्रता के साथ उसकी उपस्थिति में आने के लिए नहीं कहेगा? निश्चय ही यह हमारी कलीसियाओं के लिए एक चेतावनी है। हमारी आज की मूल समस्या आत्मिक है। जब तक कलीसिया में मन फिराव और सच्ची जागृति न आ जाए, तब तक आशा नहीं है। यशायाह एक उसके पंद्रह से सत्रह पद में लिखा है, जब तुम मेरी ओर हाथ फैलाओ तब मैं तुमसे मुँह फेर लूँगा। तुम कितनी ही प्रार्थना क्यों न करो तो भी मैं तुम्हारी न सुनूँगा, क्योंकि तुम्हारे हाथ खून से भरे हैं। अपने को धोकर पवित्र करो, मेरी आँखों के सामने से अपने बुरे कामों को दूर करो। भविष्य में बुराई करना छोड़ दो, भलाई करना सीखो, यत्न से न्याय करो, उपद्रवी को सुधारो, अनाथ का न्याय चुकाओ, विधवा का मुकदमा लड़ो। मेरे मित्रों, परमेश्वर कहता है, तुम लोग ढोंगी हो, तुम मेरी उपस्थिति में सच्ची धार्मिकता का स्वांग रचते हो, तुम बलि चढ़ाते हो, परंतु यह सब तुम्हारे लिए अर्थ नहीं रखता है।
परमेश्वर ने उन पर लगाया गया आरोप स्पष्ट कर दिया है। वे आत्मिक परित्याग के दोषी थे, जिसके कारण नैतिक भ्रष्टाचार और राजनीतिक अव्यवस्था आई। परमेश्वर ने न्यायालय में इसराइल को खड़ा करके उन पर अपना आरोप स्पष्ट कर दिया है। इसराइल उस अपराधी के समान है जो खड़ा होकर अपना दंड सुनने की प्रतीक्षा कर रहा हो। अब परमेश्वर उन्हें दंड देता है, परंतु इस अंतिम पल में भी परमेश्वर उनके साथ समझौता करने को तैयार है। वह इसराइल से कहता है, मेरे साथ न्यायालय में तुम न आना, क्योंकि तुम्हारी हार निश्चित है। न्यायाधीश के पास और कुछ कहने के लिए है जो हमें आश्चर्यचकित और भयातुर कर देगा। आइए हम पढ़ें यशायाह एक उसके अठारह पद। लिखा है, यहोवा कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें। तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हों तो भी वे हिम के समान उजले हो जाएँगे, और चाहे अर्गवानी रंग के हों तो भी वे उनके समान श्वेत हो जाएँगे। परमेश्वर यहूदा से कहता है, मुझे दंड देने पर विवश मत करो, न्यायालय के बाहर ही मेल कर लो तो अच्छा होगा। मत्ती रचित सुसमाचार पांच अध्याय उसके पच्चीस पद में प्रभु यीशु ने कहा, जब तक तू अपने मुद्दे के साथ मार्ग ही में है, उससे झटपट मेल मिलाप कर ले। न्यायालय तक पहुंचने की प्रतीक्षा मत कर। परमेश्वर कहता है कि उसके पास एक गुप्त सूत्र, ईश्वरीय युक्ति, शक्तिशाली औषधि, एक विधान, एक स्वर्गीय पारसमणि है जो पापों को मिटा देगी। यह बम के समान गुप्त सूत्र नहीं, उससे कहीं अधिक सामर्थ्य है। यशायाह तिरपन में उसका वर्णन किया गया है। मारा कूटा कुचला दुर्दशाग्रस्त प्रताड़ित जन जिसकी मृत्यु अलग प्रकार की थी, वह हमारे पापों के कारण घायल किया गया था, क्योंकि उसने दंड चुकाया था। अतः न्यायी अब हमें दया दिखा सकता था। परमेश्वर का पुत्र प्रभु यीशु मसीह हमें सब पापों से शुद्ध करता है। यह परमेश्वर की प्रजा पर उसका आरोप है और इसके आधार पर वे उसके पास आ सकते हैं। यदि वे उसके पास आ जाएं तो वह उनके राष्ट्र को सुरक्षित रखेगा और उन्हें लगभग सौ वर्ष और देगा। परंतु यदि वे मन ना फिराएं तो वह उन्हें बंधुआई में भेज देगा। किसी देश की राजनीतिक अव्यवस्था न तो मनुष्य बदल सकता है और न ही संसार। रोमी साम्राज्य के पतन के पांच कारण थे।
Decline and fall of Roman Empire में लिखा है, इतिहासकार गिब्बन अपनी पुस्तक में पतन के पाँच कारण बताते हैं। पतन का पहला चरण था परिवार के मान और पवित्रता में कमी। परिवार मानव समाज की इकाई है। दूसरा चरण, करों का बढ़ना और जनता का पैसा रंगशालाओं में लगाना। तीसरा चरण, सुख विलास और खेलकूद की लालसा, अधिकाधिक उत्साहजनक, पार्श्विक और अनैतिक। चौथा चरण, हथियारों पर अधिक व्यय, जबकि दुश्मन भीतर ही है। व्यक्तिगत उत्तरदायित्व का पतन। और पांचवा चरण था धर्म का अंत, जीवन के स्पर्श की अपेक्षा ऊपरी दिखावा, जनता के मार्गदर्शन की क्षमता से वंचित होना। अतः हम देखते हैं कि किसी देश का पतन ईश्वर त्याग से आरंभ होता है, जिसके बाद नैतिक भ्रष्टाचार आता है और परिणाम स्वरूप राजनीतिक अव्यवस्था उत्पन्न होती है। क्या हम में ईश्वर त्याग है? आज नए विचारों ने हमारी कलीसियाओं में घर बना लिया है। मुक्त विचारों ने अपने आप को बौद्धिक सम्मान प्रदान करने के लिए प्रत्येक मसीही सद्गुण को बलि चढ़ा दिया है, परंतु मुक्त विचार आज के त्रासदीपूर्ण अनुभवों का सामना करने में सक्षम नहीं है। मेरे विचार में किसी भी देश को किसी भी प्रकार के विकास की अपेक्षा धार्मिक जागृति की आवश्यकता है। काम के बीच प्रार्थना की, प्रार्थना सभा में उपस्थित होने के लिए समय निकालने की हमारी समस्या आत्मिक समस्या है। मेरे मित्रों, हम बहुत नीचे गिर गए हैं, परंतु परमेश्वर कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें। तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हों तो भी वे हिम के समान उजले हो जाएँगे, और चाहे अर्गवानी रंग के हों तो भी वे ऊन के समान श्वेत हो जाएँगे। यह बचाव का मार्ग है, परंतु यदि हम अन्य जातियों के समान भ्रष्ट पथ पर चलते रहे तो हमारा विनाश निश्चित है। एक युवक ने प्रभु यीशु का प्रचार सुनकर यीशु को ग्रहण करना चाहा। उसने अपने शिक्षक से उल्लेख किया तो शिक्षक ने कहा कि वह भावना में बहकर निर्णय न ले। उसने विचार स्थगित किया और अंत में हत्यारा और देशद्रोही बन गया। जब वह बूढ़ा हो गया तो एक युवक ने आकर उससे कहा कि वह उसकी भेंट अपने एक मित्र से करवाना चाहता है। उसने पूछा, वह कौन है? उस युवक ने कहा, प्रभु यीशु। उस वृद्ध के माथे पर पसीना उभर आया। उसने कहा, साठ वर्ष पूर्व मैंने परमेश्वर से कहा था, मुझे अकेला छोड़ दे तो मैं भी उसे अकेला छोड़ दूँगा। उसने अपना वचन निभाया है। आपके लिए और मेरे लिए बचने का मार्ग है। किसी ने अति उत्तम बात कही है। दर्शन शास्त्र कहता है, अपने बचाव का मार्ग सोचो।
भोग विलास कहता है, अपना मार्ग शराब पीना है। राजनीति कहती है, अपना मार्ग व्यय करो। विज्ञान कहता है, अपने मार्ग का आविष्कार करो। उद्योग कहता है, अपना मार्ग बनाओ। समाजवाद कहता है, मारकर मार्ग तैयार करो। तानाशाही कहती है, धोखे से मार्ग तैयार करो। सेना राज कहता है, लड़कर मार्ग बनाओ। प्रभु यीशु कहता है, मार्ग मैं हूँ बचने का। मेरे प्रियो, यहूदा पर आरोप लगाने के बाद उन्हें बचने और समस्या से बाहर निकालने का मार्ग दिखाकर परमेश्वर कोमलता के साथ अपनी चेतावनी देना आरंभ रखता है। आज आपके और मेरे पास भी एक समय है, एक अवसर है, ताकि हम अपने जीवन के लिए एक सही निर्णय ले सकें, इससे पहले कि हमसे देरी हो जाए। परमेश्वर आज आप सबको इस वचन के द्वारा आशीष दे और आप सबकी सहायता करे।
दोस्तों, क्या आपने कभी विचार किया कि परमेश्वर जो न्यायी परमेश्वर है, उसकी न्याय व्यवस्था संसार की व्यवस्था से भिन्न है? और क्यों वह लोगों को न्याय करने से पहले चिताता है कि संभल जाओ, सुधर जाओ और सही मार्ग पर चलने लगो? क्योंकि वह परमेश्वर हम मनुष्यों से प्रेम करता है और नहीं चाहता कि हम उसके क्रोध का दंड झेलें, इसलिए वह सदा मनुष्यों को अवसर प्रदान करता है। भजन संहिता 145 के आठवें पद में लिखा है कि यह वह अनुग्रहकारी और दयालु है, विलंब से क्रोध करने वाला और अति करुणामय है। आज परमेश्वर के अनुग्रह, दया और करुणा का सहारा उसके क्रोध के दंड से बचने के लिए हम ले सकते हैं। मित्रों, समस्या इस बात की है कि मनुष्य परमेश्वर के क्रोध के दंड से बचने के लिए धर्म के काम करने लगता है तथा बलिदान चढ़ाने और अन्य प्रकार की रीति विधियों को पूरा करने लगता है। पर परमेश्वर कहता है कि मुझे उन सबसे घृणा आती है। क्यों? क्योंकि यदि हम सही मार्ग पर ना हो और यह सब करें तो हमें उससे कोई लाभ ना होगा। तो फिर रास्ता क्या है मित्रों? वचन में लिखा है कि आज हमने ऐसा पढ़ा भी है, अपने को धोकर पवित्र करो, मेरी आँखों के सामने से अपने बुरे कामों को दूर करो, भविष्य में बुराई करना छोड़ दो, भलाई करना सीखो, यत्न से न्याय करो, उपद्रवी को सुधारो, अनाथ का न्याय चुकाओ, विधवा का मुकदमा लड़ो। यदि हमें परमेश्वर के सामने पवित्र होना है तो हमें अपने पापों की क्षमा मांगकर प्रभु यीशु के लहू से शुद्ध होना होगा और अपने सारे गलत कामों को छोड़ना होगा।
तब ही हम परमेश्वर के क्रोध के दंड से बच सकते हैं, क्योंकि उसने प्रतिज्ञा की है, क्योंकि यहोवा कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें, तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हों तो भी वे हिम के समान उजले हो जाएँगे, और चाहे अरगवानी रंग के हों तो भी वे ऊन के समान श्वेत हो जाएँगे। क्या आज आप अपने पापों की क्षमा प्राप्त करना चाहते हैं? दोस्तों, तो चलिए प्रार्थना करते हैं और अपने पापों को परमेश्वर के सामने मान लेते हैं। स्वर्गीय पिता, हम एक बार फिर आपके वचन के आधार पर आपके सन्मुख आते हैं और धन्यवाद देते हैं इन वचनों के लिए प्रभु, जो कि हमारे आत्मिक जीवन को, हमारे आंतरिक जीवन को प्रेरित करता है, हमें विचार करने के लिए विवश करता है कि हम में पाप है या नहीं। कोई भी मनुष्य ये नहीं कह सकता कि उसमें पाप नहीं है। हमें से सबने पाप किया है। प्रभु, भले हम स्वीकार ना करें, पर हमारा मन हमें कचोटता और हमें बताता है कि हम पापी हैं। पिता, ऐसी परिस्थिति में हम आपके सन्मुख आते हैं, हमारे सारे दर्शकों को लेकर आपके सन्मुख आते हैं। उन सब लोगों को प्रभु जो इस समय आपकी ओर आशा से अपनी नजरें लगाए हैं कि वे पापों की क्षमा प्राप्त करने पाएं। पिता परमेश्वर, हमारी विनती है कि आप हमारी सहायता करें, हम पर अनुग्रह करें और दया करें पिता, कि किसी न किसी रीति से प्रभु हम आपके द्वारा से पापों की क्षमा प्राप्त करें। पिता परमेश्वर, हमारे सारे दर्शकों के लिए विशेष विनती है, यदि वे आपसे दूर हैं, उनका जीवन आपसे दूर है, तो प्रभु अनुग्रह करें कि वे एक सही रास्ते पर लौटें, वे आपको जाने और पहचानें और उनके जीवन से पिता आपको महिमा मिलने पाए। हमारे सभी लोगों को, दर्शकों को, हमारी टीम को आपके हाथों में रखते हुए पिता इस विनती को प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, आज का अध्ययन हमारे लिए एक मील का पत्थर है, क्योंकि इसके द्वारा हमने इस बात को जाना है कि हम कैसे पापों की क्षमा प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपने आज पापों की क्षमा प्राप्त किया है तो कृपया हमें बताएँ कि कैसे आपके जीवन में परमेश्वर ने वचनों के द्वारा काम किया, ताकि आपकी गवाही हम दूसरों के साथ बांट सकें। अगले प्रसारण में इस अद्भुत अध्ययन को आगे बढ़ाएँगे। तब तक परमेश्वर में और उसके वचन में बने रहें। प्रभु आपको आशीष दे।
आइए अब हम प्रश्नों को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, यशायाह। बाइबल में यशायाह की पुस्तक को पांचवा सुसमाचार माना गया है। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, मनुष्य के जीवन और समाज में समस्याओं का आरंभ खाली स्थान से होता है। ए, ईश्वर त्याग, बी, पाप, सी, नैतिक भ्रष्टाचार, डी, राजनीति में अव्यवस्था। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएँगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।